हेलो फ्रेंड्स, welcome back, स्वागत है आप सभी का। तो नेचुरल गैस पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन से हमारे टारगेट्स रहेंगे और साथ ही कौन सी ऐसी न्यूज़ हैं जो कि इम्पैक्ट डाल रही हैं नेचुरल गैस के ऊपर। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 11 अगस्त 2023 को यानी कि फ्राइडे को नेचुरल गैस में क्या रह सकता है और TARGET हमारे क्या रह सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो पिछली वीडियो में मैंने आपको TARGET दिए थे उनका क्या रहा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पिछली वीडियो में यहाँ पर ये जो लेवल मैंने आपके लिए दिए थे, इन लेवल से आकर के ये बिल्कुल इन लेवल से टकरा करके वापस नीचे की ओर को आया है और नीचे की ओर को जो मैंने आपको लेवल दिए थे वो लेवल्स एक्टिवेट हुए और लेवल एक्टिवेट होने के बाद हमारे जो नीचे के टारगेट्स हैं वो सारे के सारे अचीव हुए हैं और उसके बाद ये और भी नीचे यहाँ पर गया है। अब ये जो नीचे इतना गया है वो क्यों गया है? सबसे पहले तो फाइव मंथ के हाई पर ये चल रहा था इससे पहले, और फाइव हम मंथ के हाई के ऊपर चलने पर जो है इसका अब प्रॉफिट बुकिंग आना जो था वो जो था वो होना ही था, जो कि यहाँ पर क्योंकि काफ़ी ऊपर ये जा चुका था तो प्रॉफिट बुकिंग करने वाले तो प्रॉफिट बुकिंग करेंगे ही। लेकिन इसके अलावा और भी चीज़ें हैं जिनकी वजह से यहाँ पर ये नीचे हो गया है। आज जैसा कि मैंने आपको बताया है कि थर्सडे को आठ बजे डाटा आना था नेचुरल गैस की स्टोरेज का, और नेचुरल गैस की स्टोरेज का बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्रिडिक्शन जो था वो बहुत ज़्यादा कंफर्म भी था कि नेचुरल गैस की जो स्टोरेज है उसके वो बढ़ी हुई आएगी, और अगर वो बढ़ी हुई आएगी तो ऑब्वियसली इसने नीचे गिरना था, क्योंकि स्टोरेज का बढ़ना इसका ये साफ मतलब होता है कि जो डाटा है या या फिर जो हम कह सकते हैं कि जो यहाँ पर डिमांड है वो डिक्रीज़ हुई है और जो सप्लाई है वो काफ़ी ज़्यादा सप्लाई यहाँ पर ऑलरेडी है। तो जैसे कि मैं आपको पिछली वीडियोस में भी बता चुका हूँ कि पहले भी आ, हमने देखा है कि यूरोपियन कंट्रीज़ और यूनाइटेड स्टेट्स में ऑलरेडी जो नेचुरल गैस है उसकी एम्पल अमाउंट ऑफ सप्लाई है, मीन्स काफ़ी ज़्यादा सप्लाई यहाँ पर है। और जब ये गैस स्टोरेज का डाटा भी यही बता रहा है तो उसकी वजह से यहाँ पर पहले से ही इन, इसने ahead of the data, data से पहले ही इसने गिरना शुरू कर दिया, पूरा दिन भर ये गिरता रहा। और जब डाटा आया तो आप देख सकते हैं कि कितने गैप डाउन यहाँ पर हुआ और गैप डाउन के बाद यहाँ पर इतना नीचे ये गिरा है अभी तक और नीचे गिरता ही जा रहा है। तो आ, ये चीज़ें हैं जो कि इम्पैक्ट डाल रही हैं। और कल यानी कि फ्राइडे को एक और डाटा आना है जो कि 1:30 पर आना है। अगर आपने हमारी डाटा वाली जो वीडियो हम आपके लिए डेली लेकर के आते हैं, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखिए। यहाँ पर आई बटन है, उसमें आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा और उस वीडियो को आप ज़रूर देखा कीजिए, क्योंकि उस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि कौन-कौन से डाटा आएंगे और जो कि इम्पैक्ट डालेंगे, और वो डाटा इम्पैक्ट डालते ही हैं, चाहे पॉजिटिव डालें चाहे नेगेटिव डालें चाहे जैसा भी डालें, लेकिन उस टाइम पर आपको सतर्क रहना चाहिए और उस टाइम पर जो है ट्रेड भी बनते हैं और अगर आपने ऑलरेडी कोई ट्रेड लिया होता है तो आपको डिसीज़न भी ले लेना चाहिए कि आपको एग्जिट ले लेना चाहिए या बने रहना चाहिए। तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखा कीजिए। और यहाँ पर जो डेढ़ बजे डाटा आना है आईईए की मंथली रिपोर्ट आनी है, जिसमें कि वो नेचुरल गैस और साथ ही क्रूड ऑयल दोनों के लिए ही बताएँगे कि नेक्स्ट मंथ तक क्या रहने वाला है, क्या डिमांड रहने वाली है, कितनी सप्लाई रहने वाली है, प्रोडक्शन कितनी रहने वाली है, तो उसके बारे में ये पूरी की पूरी रिपोर्ट होगी। और इसमें अगर नेचुरल गैस के लिए कुछ पॉजिटिव आता है तो उसके बाद यहाँ पर अच्छा मूव देखने को मिल सकता है, जबकि अगर वो नेगेटिव कुछ आता है तो डाउन साइड को भी एक अच्छा मूव देखने को मिल सकता है। तो इसके ऊपर आप ज़रूर नज़र रखिए। और अब हम बात कर लेते हैं कि हमारे जो TARGET है वो क्या रह सकते हैं। तो डाउन साइड के लिए ये लेवल है, ये लेवल है 228.4 का लेवल और वन आवर के टाइम फ्रेम की हम बात कर रहे हैं। वन आवर के टाइम फ्रेम पर अगर इस लेवल के नीचे अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है, हमें देखने को मिलती है, तो हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रहेगा वो 225 तक रहेगा। और 225 के नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो फिर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रह सकता है वो लेवल यहाँ पर ये रह सकता है, यानी कि 223.1 का लेवल। और अगर ये लेवल्स के आसपास अगर 130 पर अगर अच्छा मूव हमने डाउन साइड को देखने को मिला, अगर कुछ नेगेटिव रिपोर्ट आती है तो ये उसके बाद ये सारे लेवल्स को इन डाउन साइड को और ज़्यादा नीचे गिर सकता है। जबकि ऊपर की तरफ के लिए यहाँ पर जो है हम इस लेवल की बात कर लेते हैं, 230.8 का ये लेवल है और 230.8 के ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो हमारा फर्स्ट TARGET रहेगा 233 का। और 233 के ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा यहाँ पर 235.9 का रह सकता है। क्योंकि पॉजिटिव साइड को भी ऐसा नहीं है कि नेगेटिव ही न्यूज़ है, पॉजिटिव साइड को अच्छी न्यूज़ भी है, क्योंकि जो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि जो टेक्सास में जो हीट वेव्स हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और साथ ही जो अगस्त के एंड का जो महीना है, इस महीने के जो अगस्त मीन्स जो एंड है, मीन्स अगस्त का एंड जो है उसमें जो यहाँ पर गर्मी है वो और ज़्यादा बढ़ने की यहाँ पर आशंका है। और ये वेदर फॉरकास्ट की तरफ से ये डाटा आया है और उसकी वजह से यहाँ पर नेचुरल गैस की डिमांड और ज़्यादा बढ़ सकती है एयर कंडीशनिंग के लिए और इलेक्ट्रिसिटी के लिए। As a result natural gas की डिमांड बढ़ेगी इलेक्ट्रिसिटी की प्रोडक्शन के लिए। तो यहाँ पर इसके इसलिए यहाँ पर पॉजिटिव जो है ये टारगेट्स मैंने आपको दिए हैं। तो ये कुछ लेवल्स हैं जिनके ऊपर जिन अगर ब्रेक ये लेता है तो वहाँ तक ये पहुँच सकता है ईजिली। तो ये था एनालिसिस। और अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। उसमें हम आपको डाटा का अपडेशन देते रहते हैं। हमने आपको अभी नेचुरल गैस का जो डाटा आया था उसका भी अपडेशन दिया था और मैंने आपको उसमें कहा था कि जो नेचुरल गैस है वो नीचे की ओर को गिरेगा और आप देख सकते हैं कि डाटा आने के बाद यहाँ पर कितना ज़्यादा नीचे यहाँ पर ये गिर चुका है, बहुत ही ज़्यादा नीचे गिरा है। तो यहाँ पर आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक कीजिए और जो है आप खुद को वहाँ पर जो है आप ज्वाइन कर लीजिए। और दोस्तों अगर आप xngusd में ट्रेड करना चाहते हैं, जो कि नेचुरल गैस को आप फॉरेक्स में अगर ट्रेड करना चाहते हैं तो xngusd उसका सिंबल है और उसमें आप ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपके पास फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट एक्सनेस का होना ज़रूरी है। तो इसलिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ पर एक्सनेस का अकाउंट ओपन कर लीजिए। इस वीडियो के यहाँ पर आई बटन में आपको वीडियो के लिंक मिलेंगे जिसमें कि मैंने आपको बताया है कि आप एक्सनेस पर कैसे अकाउंट ओपन कर सकते हैं, मनी ऐड कर सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं, पिप साइज क्या होते हैं, वो सारी सारी वीडियोज़ आपको मिलेंगी। और यहाँ पर जो है मूव जो होता है वो एक स्मूथ मूव होता है, कोई गैप अप गैप डाउन की प्रॉब्लम नहीं होती। और साथ ही जो आप लॉट ले सकते हैं 0.01 का लॉट आप काफ़ी स्मॉल अमाउंट में ले सकते हैं। नेचुरल गैस में mcx में जब आप ट्रेड करते हैं तो आपको हैवी मार्जिन रखना पड़ता है, वहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है। तो जल्दी से अपना फर्स्ट ट्रेडिंग अकाउंट एक्सनेस पर ओपन कर लीजिए। तो दोस्तों अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए जितना हो सकता है, क्योंकि शेयर करने से नॉलेज और भी ज़्यादा बढ़ता है और साथ ही हमें भी थोड़ा मोटिवेशन मिलता है अगर हमारे वीडियोज़ पर अच्छे रिस्पॉन्सेज हमें देखने को मिलते हैं तब। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, और ये वीडियोज़ आपको सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई जा रही हैं। हमसे भी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर्स नहीं हैं, तो ट्रेड लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से आप ज़रूर सलाह लीजिए। Have a nice day, good bye.